हेलो एस्पिरेंट, देखिए उत्तराखंड लोक सेवा आयोग में एक और पेच फंस गया है और अभी तक जो है कि इसका रिजल्ट ही कैंसिल होता था, मतलब परिणाम जो है कि कई बार संशोधित हुआ और फिर से जो है कि जनवरी में जो है कि आपका एग्ज़ाम रखा गया है, ठीक है, मेंस एग्ज़ाम UKPSC 2021 का। लेकिन इसमें जो है कि अब एक और पेच ये फंसा, आरक्षण को लेके जो है कि इसमें बड़ी समस्या हो रही है और इसके लिए लड़कों ने जो है कि गुहार भी लगाई है हाई कोर्ट की। अब देखिए मामला क्या है, मामला ये है कि रिजर्वेशन, रिजर्वेशन को लेके है, ओवरलैपिंग ऑफ रिजर्वेशन, ठीक है। आ, आरक्षण का नियम ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने जैसा कि इंदिरा साहनी केस में आ, आप सभी जानते होंगे कि इंदिरा साहनी केस में सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही स्पष्ट रूप में आरक्षण को विश्लेषण किया था कि आरक्षण कैसे और किस सीमा तक और किस किस स्टेज पर लागू होगा, ठीक है। तो तो देखिए इंदिरा साहनी केस 1992 में 16 नवंबर उन्नीस सौ बानवे और इसमें साफ साफ जो है कि recommendation including reservation in service in view of the decision of Supreme Court limitation of total reservation of 50%, ठीक है, यानी कि कैपिंग जो की गई थी रिजर्वेशन पे 50% से ज़्यादा आरक्षण आप नहीं दे सकते। The commission recommended 27% reservation in OBC category और इसमें जो है कि फिर एससी एसटी को जो है कि रिजर्वेशन मिला, ठीक है। अब देखिए यूपीएससी में जो आरक्षण का नियम लागू होता है वो ये होता है कि अगर किसी भी कैटेगरी में अगर आपको किसी भी इस एग्ज़ाम के किसी भी स्तर पर एक बार आरक्षण अगर मिल जाता है तो दोबारा उसको जो है कि आरक्षण आपको नहीं मिलेगा, लेकिन आरक्षण आपको मिलेगा किसी भी कैटेगरी में प्री मेंस इंटरव्यू, ठीक है। और UPPSC में भी ये व्यवस्था लागू है। लेकिन उत्तराखंड आयोग का क्या कहना है, आइए ज़रा देखते हैं। अब देखिए ये उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की परीक्षा नियमावली है, ठीक है। और आइए ज़रा देखते हैं इसमें इसमें साफ साफ इन्होंने स्पष्ट किया है कि प्रारंभिक या स्क्रीनिंग परीक्षा एक छंटनी परीक्षा है जिसके अंतर्गत श्रेणी या उपश्रेणी रिक्त पदों के सापेक्ष निर्धारित अनुपात में अभ्यर्थियों को परीक्षा के अगले चरण हेतु सफल घोषित किया जाता है। प्रारंभिक या स्क्रीनिंग परीक्षा में अभ्यर्थियों द्वारा प्राप्त अंकों को मुख्य परीक्षा अथवा साक्षात्कार में नहीं जोड़ा जाएगा एवं न ही प्रारंभिक या स्क्रीनिंग परीक्षा में उसके सफल हुए श्रेणी या उपश्रेणी की गणना गणना मुख्य परीक्षा अथवा अंतिम चयन परिणाम में निर्मित किए जाने के दौरान विचारित किया जाएगा। यानी कि आपको जो है कि जो अगर आप कैटेगरी वाइज क्वालिफाई करते हैं प्रीलिम्स, ठीक है, प्रीलिम्स में अगर कैटेगरी लेके क्वालिफाई करते हैं तो उसको आगे जो है कि ये जोड़ेंगे नहीं, ठीक है।
और जबकि जो प्रावधान ये है कि प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू के किसी भी स्तर पर जो है कि आपको एक बार आरक्षण का लाभ मिलना चाहिए, तो यहाँ पे एक कंट्राडिक्शन होगा, ठीक है, इनके नियमावली से। और अगर आगे बढ़ेंगे तो दूसरी बात यह है कि तो यदि आरक्षित श्रेणी से संबंधित कोई व्यक्ति योग्यता के आधार पर खुली प्रतियोगिता में सामान्य अभ्यर्थियों के साथ चयनित होता है तो उसे आरक्षित रिक्तियों के प्रति समायोजित नहीं किया जाएगा, ठीक है। यानी कि अगर कोई आरक्षण प्राप्त व्यक्ति है और वह जो है कि ज़्यादा नंबर ले आता है, अनारक्षित वर्ग के बराबर नंबर ले आता है, तो उसे उसकी श्रेणी से हटाकर अनारक्षित श्रेणी में डाल दिया जाएगा, ठीक है। और फिर आगे ये कहते हैं, अर्थात उसे अनारक्षित रिक्तियों के प्रति समायोजित माना जाएगा, ठीक है। यानी कि अनरिजर्व जो कैटेगरी में लड़के आते हैं या अनरिजर्व कैटेगरी की जो सीटें हैं वह उससे फाइट करेगा, ठीक है, अपनी कैटेगरी में नहीं करेगा। अब भले ही उसे आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को अनुमन्य किसी सुविधा या छूट का उपभोग किया हो, ठीक है। तो ये कंट्राडिक्शन यहाँ पे हो गई और यहाँ पे सीधे सीधे ओवरलैपिंग ऑफ रिजर्वेशन का मामला आएगा, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने खुद ही बहुत ही अच्छी तरीके से आ, अपने इंदिरा साहनी केस में डिस्कस किया है। और अगर आप देखना चाहेंगे यहाँ पे तो ओवरलैपिंग ऑफ जो है कि रिजर्वेशन बहुत ही साफ साफ सुप्रीम कोर्ट ने बताया, तो इसका विरोध होना चाहिए। और इसमें जो है कि अनरिजर्व कैटेगरी की सीटों पर जो है कि ज़्यादातर फाइट हो जाएगी, तो इसका पुरजोर विरोध करें आप। Thank you.